आज है दो मई 23 और 2 मई 23 से करेंट अफेस कि जितने भी इंपोर्टेंट कुछिंट बन सकते हैं सारे में इस वीडियो में डिसक्स करेंगे और हर कुछिंट से रेलेटिट इंपोर्टेंट फैक्ट वी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो और ध्यान से देखिए last time मैं आपसे question पोचूँगा उसका answer आपको comment box में बताना है आज किस video की pdf file आप इस video के discussion में डाउनलोड कर सकते हैं pdf आप हमारे telegram group से भी डाउनलोड कर सकते हैं telegram group पर आपको सारे pdf एक साथ मिल जाएंगी और telegram group का link मैंने इस video के discussion में दे दिया है तो आप उस link पर click करके telegram group join कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं पहला question है हाली में अंतरास्टी स्रमिक दिवस कब मनाया गया है तो अभी एक मै को अंतरास्टी स्रमिक दिवस मनाया गया तो इस question का बे options आई है एसे अंतरास्टी स्रमिक दिवस भी कहते हैं अंतरास्टी स्रम दिवस मजदूर दिवस भी कहते हैं और मई दिवस भी कहते हैं अच्छा यह मनाया क्यों जाता है तो मजदूरों के आंदोलन संगर्स और बरेदानों को याद करने के लिए हर साल एक माई को ये अंतरास्टी स्रमिक दिवस मनाया जाता है अचा यहाँ पर एक और important question बन जाता है कि भारत में पहला अंतरास्टी स्रमिक दिवस कब और कहां मनाया गया तो एक माई 1923 कब एक माई 1923 को भारत में पहला अंतरास्टी स्रमिक दिवस मनाया गया और कहां मनाया गया चेन नई में तो इस question से आपको इतनी जानकारी मिलती है अच्छा आज किस वीडियो का हम target रखते हैं चाली से लाइक का तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो और मैं आपको भी बोलता हूँ daily morning mode कर सबसे पहले अपने लेक target fix करो चाहे छूटा सा ही target fix करो लेकिन daily morning mode कर सबसे पहले अपने लेक target fix करो और फिर अपना पूरा दिन उस target को अचेव करने में लगा दो आपकी life automatically अच्छी हो जाएगी next question है हाली में science 20 engagement group की बैठक कहा होई है तो अभी G20 की भारत की अध्यक्षता में science 20 engagement group की बैठक लक्षी दीप में होई तो इस question का say options आई है लक्षी दीप के बंगा राम दीप में science 20 engagement group की ये बैठक होई है next question हाली में Santiago Pena ने किस देश की राष्टपती का चुनाव जीता है तो Santiago Pena इनोंने अभी Paraguay की राष्टपती का चुनाव जीता तो इस question का बे options है ये हैं Santiago Pena अब इनोंने Paraguay की राष्टपती का चुनाव जीता है तो आप map में ध्यान से देखिए ये South America में दिख रहा है आपको ये ही है Paraguay Paraguay की capital के है Asancian Paraguay की currency के है Guarani और अब Paraguay के नए राष्टपती तो ये ही बन गए है Santiago Pena अभी Miguel Diaz Canel को दूसरे कारकाल के लिए क्यूबा के राष्टपती के रूप में चुना गया सेख मंसूर बिन जायद अलनयान UAE के नए उपराष्टपती बने हमजा यूसुफ स्कॉटलेंड के प्रथम मंत्री चुने गए नैपल के तेसरे उपराष्टपती राम साहे प्रसाद यादब चुने गए सेख एहमद नवाफ अल एहमद अलसवा को कुएत के प्रथम मंत्री के रूप में न्यूक्त किया गया और सेख मुहमद बिन अब्दुलरह्मान अल्थानी को कतर के प्रथम मंत्री के रूप में न्यूक्त किया गया तो ये अभी रेसेंट में जो प्राइमिस्टर और पैसिडेंट बने है वो मैंने यह आपे लिखती है next question है हाली में भारत का पहला Cable Stay Rail Bridge यानि कि अंजी खड कहा बन कर त्यार हुआ है तो ये भारत का पहला Cable Stay Rail Bridge है अंजी खड ये अभी जमू कश्मीर में बन कर त्यार हुआ है तो इस question का say options है जम्मू कस्मीर के रियासी जिले में ये बन कर त्यार हुआ है अब जम्मू कस्मीर तो ये है मैप में जम्मू कस्मीर जम्मू कस्मीर के प्रजेन टाइम पे ल्यूटेनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्ना और मनोज सिन्ना नहीं अभी जम्मू कस्मीर में ट्विलेफ गार्डन का उद्गार्डन किया एरेटर कम डांसिंग फाउंटिन का उद्गार्डन स्रीनगर में किया गया एसिया का सबसे बड़ा ट्विलेव गार्डन ये अभी जम्मू कस्मीर में कुला है जम्मू कस्मीर की डोडा में सबसे उंचा प्रतिस्टित राश्टि द्वज फेराए गया एसिया की अब तक की सबसे लंबी साइकल रेस स्रीनगर में सुरू होई परेटन मंत्राले ने जम्मू में पहली स्नो मेराथन का आयोजन किया और बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन का बार जम्मू कस्मीर को मिला है अच्छा भारत में जम्मू कस्मीर में पहली बार लेथियम के बंडार मिले है अच्छा जम्मू कस्मीर में दच्ची ग्राव नेसनल पार्क है, केस्त बाड नेसनल पार्क है, जम्मू कस्मीर में डल जील है, बुलर जील है, इतना आपको जम्मू कस्मीर के बारे में याद रखना है ने कुशिन है, हाली में परमाड उर्जा-Áयो के नए अध्यक्ष कौन बने है तो भाबा, Atomic Research Centre के निदेशक है के भावा, A.T.M. यही अभी परमाड उर्जा-Áयो के नए अध्यक्ष बने, तूशिशन का B.O.P.S. और यही अब परमाड उर्जा आयो के नए अध्यक्ष बन गए हैं अच्छा अभी साइकलिंग महासंग के नए अध्यक्ष पंकर सिंग चुने गए Association of Acid Reconstruction Companies के CEO हरी हर मिस्त्रा बने हैं Nescom के अध्यक्ष की रूप में अनंत मायसवरी को न्यूप किया गया Santanu Roy को BML Limited के CMD के रूप में न्यूप किया गया और भारत Dynamics Limited के CMD के रूप में A माधवराओ को नामित किया गया Next question है हाली में कौन मौलडीव के तीन दिवसी दोरे पर गए हैं तो हमारे रक्षामंत्री हैं राजनास्थिंग यह अभी मौलडीव की तीन दिवसी दोरे पर गए तो इसकुशन का A options आई अब मौलडीव तो यह है मैप में मौलडीव की Capital क्या है मौलडीव की Currency क्या है मौलडीवियन रुफिया और मौलडीव के जेन टाइम पर प्रेसिडेंट कौन है एब्राहिम मौहमद सोले Next question हाली में यूरोप में Refined Eden का सबसे बड़ा आपूर्ती करता कौन बना है तो अभी यूरोप में Refined Eden का सबसे बड़ा आपूर्ती करता अपना देश भारत बना है दुसकुशन का C options है अचा अभी भारत बित्ती धाची में सुधार पर राष्ट मंडल समू की अध्यक्षता करेगा डेजी सीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा मैला पाइलेट भारत में है एरेक गारसेटी भारत में अमेरिकी अमबेस्डर नियुक्त हुए है और अभ्यास लापरोस के तेसरे संस्कट का आयोजन बारत के द्वारा किया गया नेक विशन है खाली में आरबियाई के अनुसार कौन सा राज्य लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में सीर्स पर रहा है तो अभी RBI ने एक रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग तमिलनाडू लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में टॉप पर रहा है तो इस कुश्चिन का B options है यानि कि तमिलनाडू उपर सबसे ज़्यादा बाजार उधारी है अब तमिलनाडू तो ये है मैप में तमिलनाडू तमिलनाडू की capital क्या है चिन नहीं तमिलनाडू के chief minister कौन है M की स्टालिन और तमिलनाडू की governor कौन है R.N. Rabi अभी तमिलनाडू की मनाम दुराई मिट्टे के बरतनों को GA tag मिला तमिलनाडू की कुम्बम अंगूर को GA tag मिला है तमिलनाडू की राजिपाल ने online जुए पर प्रतिवन्द लगाने वाले बिधेग को मंजूरी थी असो का लेलेंड ने तमिलनाडू में आल बिमेन प्रोडक्शन लाइन लॉंच की और भारत का पहला हाइब्रेड रॉकेट चेंगल पट्टू तमिलनाडू में लॉंच किया गया अचा खादी सुरक्चा सूचकांक में तमिलनाडू टॉप पर है पूरे देश में मचली के उत्पादन में तमिलनाडू टॉप पर है आदिपूरम त्युहार तमिलनाडू मना जाता है जली का टू का आयूजन तमिलनाडू किया जाता है और तमिलनाडू में सत्ति मंगलम टैगर रिजर्फ है. इसे अभी TX2 अभाड मिला था. नैक् enriched हाली में डिंग, ल्रेन किस देश के पहले 277 चेंपियन वने है. तो डिंड, लेन ये अभी चीन के पहले 277 चेंपियन वने. तो इसको ऊप्सेंड का C.O.P.S. हा ये. ये हैं डिंग लेरेन अब ये चीन के पहले बेहीं सुन सथरन चेंपियन वने तो ये है मैप में चीन चीन की केपिटल के है बेजिंग चीन की करणसी के है रेनमिन भी और चीन के प्रजैन टाइम पर प्रेसिदेंट कौन है जी जिन्ठेंग अभी चीन ने फेंग्योन थ्रे उपग्रे लॉंच किया, स्वनिर्मित अरपतियों में चाइना टॉप पर रहा, चेन की संसद ने नए प्रेमियर की रूप में लेक यांग को नामित किया, और चेन ने संचार उपग्रे जौंग सिंग 26 का प्रक्षी पड़ किया, चेन ने अमेरिका में एक माई को मनाए गया, तो इस कुछिन का बे ऑप्षन सही है, महराष्ट दिवस और गुजराद दिवस ये दोनों एक माई को मनाए जाते हैं, तो दोनों आप याद रखिए, महराष्ट दिवस और गुजराद दिवस ये एक माई को मनाए जाते है, ने कुछिन है, हाली मे Bank of India के MD&CEO कौन बने हैं तो अभी रजनीज करना टक Bank of India के नए MD&CEO बने हैं दूसकुशन का C options है ये हैं ये हैं रजनीज करना टक और ये ही Bank of India के नए MD&CEO बन गए है अच्छा अभी टाटा Electronics द्वारा रडदीर ठाकुर को MD&CEO की रूप में योग किया गया हिमाचर प्रदेश हाईकोट के कारे बाहक मुख्य नियाधीस की रूप में जस्टिस तरलोक सिंग चोहान को नियुक्त किया गया मद्रास हाईकोट के अत्रिक नियाधीस की रूप में जस्टिस बट्टू देवानंद ने सपतली और LIC ने चेफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में रतनाकर पटनायक को नियुक्त किया है ने क्यूशन है किस ने सौरास्ट तमिल संगम प्रसस्ति पुस्तक का विमोचन किया तो अभी प्रधनमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौराष्थ तमिल संगम प्रसस्ति पुस्तक का विमोचन किया तो इस कुश्यन का बे ऑप्सन्स है ने क्यूशन है हाली में कहां फूड कॉन क्लेब 2023 का आयोजन किया गया तो अभी हैदराबाद में फूड कॉन क्लेब 2023 का 2023 जीती है तो अभी सर्जियो पेरेज ने अजर वैजान ग्रेंड प्रिक्स 2023 जीती तो इस कुश्यन का ए ओप्सन्स है यह है यह है रेड वूल कंपनी के फॉर्मुला वन ड्राइवर सर्जियो पेरेज और इनो नहीं अभी अजर वैजान ग्रेंड प्रिक्स 2023 जीती अबू धाबे Grand Prix भी जी थी और ब्राजिलियाई Formula 1 Grand Prix जोर्ज रसेल ने जी थी, 2022 मेक्सिको Formula 1 चेंपियन सिप मैक्स बस्ट अप बन ने जी थी, तो ये आप याद रखी, ने क्यूशन है, हाली में Infosys को पेछे छोड़कर भारत की चटी सबसे मुलिवान कंपनी कौन सी बन गई, तो अभी Infosys को पेछे छोड़कर ITC भारत की चटी सबसे मुलिवान कंपनी बनी, तो इस कुशन का C options है, ITC, इसकी स्टापन कव होई थी, 1910 में, इसका Headquarter कहां पे है, कुलकाता में, और इसके Present Time पे, MD and Chairman कौन है, संजीब पुरी, कौन है, संजीब पुरी, अब Last Video के कुशन का Answer, Last Video मैंने आप से कुशन पूचा था कि हाली में, सिंथन स्नोफ फेस्टिवल 2023 कहां आयो जित हुआ, तो अभी जम्मू कस्मीर में, सिंथन स्नोफ फेस्टिवल 2023 आयो जित हुआ, यानि कि इस कुशन का, बे option सही था, और लगबग सबे स्टुरेडनेस कांसर सही दिया, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, question के बारे मैं आपको जितना जाद से जाद पता हो, आप लिखा करो, क्यूंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो, फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते, अब आपके लिए आज का question, आपके लिए आज का question है, हाली में, केस राजी को स कोश्ट करते हैं, तो आप Facebook पर next exam सर्च करके हमारा Facebook पर join कर सकते हैं, क्यूंकि previous question आपको बहुत help करते हैं, अगर आपको किसी question में कोई doubt होता है, या आपको अपने career से related भी कोई problem है, तो आप Instagram पर indreshrc, indreshrc, Instagram पर indreshrc सर्च करके आप मेरे साथ जुट सकते हैं, और कोई doubt, कोई भी confusion, without any hesitation, discuss कर सकते हैं, अच्छा, आज किस वीडियो का टार्गेट जरू याद रखना, आज किस वीडियो का टार्गेट है, 40 या लाइक, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, helpful लगा है, तब आप इस वीडियो को like और share जरू किया करो, और आपके पा नहीं किया है, तो इससे आप सब्सक्राइब जरू कर लेजी, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी, जब ये आप से सब्सक्राइब रहेंगे, तो बरावर में एक बेल आइकर मन के आएगा, आप उस बेल आइकर पर जरू क्लिक कर लें, जिससे कि आपको daily morning में करेंट अफेल्स की वीडियो मिलती रहें, नेक्स्ट एक्जाम और बेज विद यू, तैंक्स और वाचिंग